Welcome to recipe of the week. आज हम पनीर lababdar की रेसिपी देखेंगे। हम कई तरह की पनीर की सब्ज़ी बनाते हैं तो आज मैं आपको पनीर lababdar की रेसिपी दिखाऊँगी और ये रेस्टोरेंट से भी अच्छी बनती है। आप इस तरह से स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो आपकी सब्ज़ी बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो शुरू करते हैं पनीर lababdar बनाना। तो सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई में डेढ़ से दो टेबलस्पून जितना तेल डाल दिया है। इसमें मैंने हाफ टी स्पून जितना जीरा डाल दिया है, दो लौंग और एक छोटी इलायची डाल दी है तड़के में और सब अच्छे से क्रैकर हो गया है। तो मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज को छिलका निकाल के इस तरह से बारीक टुकड़ों में काट लिया है। तो मैं एक से दो मिनट तक इसे इस तरह से भून लूँगी। दो मिनट तक हमें इस तरह से भूनना है और दो मिनट के बाद मैं इसके साथ ही लहसुन और, और अदरक दोनों भी डाल दूँगी। तो ये सात से आठ कली मैंने लहसुन की ली है, वो भी मैंने डाल दी है और आधा इंच टुकड़ा अदरक का लिया है, इसको भी मैंने डाल दिया है। और दो टमाटर को मैंने इस तरह से बारीक बारीक काट लिया है। तो सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमें इस इसे एकदम सॉफ्ट होने तक पकाना है, जिससे ग्रेवी का टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आएगा। तो स्लो फ्लेम पे मैं इसे पकने देती हूँ और साथ ही में मैं एक टेबलस्पून मगजतरी के बीज, एक टेबलस्पून जितने काजू के टुकड़े और सात से आठ मैंने बादाम ली है। तो सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन्हीं तीन चीज़ों की वजह से ये पनीर की सब्जी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आ जाता है। तो आप तीनों सामग्री ज़रूर लीजिएगा। अगर आपके पास कोई भी चीज़ ना हो तो आप इसे एक आध चीज़ स्किप कर सकते हो, लेकिन अगर आपके पास हो तो ये सब्जी में ज़रूर डालना, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो आधी टीस्पून जितना मैंने नमक डाल दिया है और अच्छे से हम इसे पकने देंगे। और ये मैंने आधा ग्लास जितना पानी डाल दिया है और अभी मैं इसे ढक के सात से आठ मिनट तक पकने देती हूँ, जिससे सारी प्याज और टमाटर अच्छे से गल जाए। तो आप देख सकते हो सात से आठ मिनट के बाद ये अच्छे से गल चुके हैं। तो मैं गैस बंद करके इसे ठंडा होने देती हूँ। ठंडा होने के बाद हमें इसे मिक्सर में ले लेना है और बाद में हम इसकी पेस्ट बना लेंगे। तो ये ठंडा हो चुका है। चार से पाँच मिनट तक मैंने इसे छोड़ दिया था, तो ये अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो मैं इसे मिक्सर जार में पानी के साथ ही ले लेती हूँ और इसकी मैं एकदम फाइन पेस्ट बना लूँगी। तो ये पेस्ट बनके तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हो। तो अभी हम तड़का लगा लेंगे। तो मैंने एक नॉनस्टिक पैन गरम करने के लिए रख दिया है। इसमें मैं तेल डाल दूँगी। तो ये मैंने एक टेबलस्पून जितना तेल लिया है और साथ में मैं बटर डाल दूँगी। तो एक टेबलस्पून मैंने बटर लिया है। बटर अच्छे से मेल्ट हो चुका है। तो मैंने जो प्यूरी करके तैयार की है पेस्ट बना के, वो मैंने डाल दी है। गैस की फ्लेम मैंने स्लो ही रखी है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और ढक के हम इसे तेल सेपरेट होने तक पकने देंगे। तो साथ में मैंने जो मिक्सचर जार था, इसमें थोड़ी ग्रेवी बची थी तो मैंने तीन से चार टेबलस्पून जितना पानी डाल दिया और अच्छे से मिक्स कर लिया और अभी मैं इसे ढक के छोड़ दूँगी। तो स्लो फ्लेम पे ही हमें ग्रेवी को पकने देना है। तो करीब पाँच से छः मिनट हो चुकी है और आप देख सकते हो तेल सेपरेट हो चुका है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अभी हम इसमें मसाले डाल देंगे, जिससे ग्रेवी के साथ मसाले भी अच्छे से पक जाए। तो वन फोर टीस्पून जितनी मैंने हल्दी पाउडर लिया है, ये मैंने एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर लिया है। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। एक टेबलस्पून जितना मैंने धनिया जीरा पाउडर लिया है और आधी टीस्पून मैंने गरम मसाला पाउडर लिया है। सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अभी मसाले को भी हम अच्छे से भून लेंगे ग्रेवी के साथ। स्लो फ्लेम पे ही हमें ग्रेवी को पकाना है। तो अभी मैं स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक डाल दूँगी, क्योंकि मैंने जब प्याज और टमाटर को भुना था तब मैंने नमक डाला था, इस हिसाब से ही हमें नमक डालना है। नमक डालने के बाद हम इसमें तीन से चार टेबलस्पून जितना पानी डाल देंगे, क्योंकि ग्रेवी काफ़ी गाढ़ी है। आप अपने हिसाब से ग्रेवी पतली या गाढ़ी रख सकते हो, इस हिसाब से आपको पानी डालना है। तो अभी मैं इसे ढक के तीन से चार मिनट तक पकने देती हूँ, जिससे ग्रेवी प्रॉपर पक जाए। तो तीन से चार मिनट के बाद आप देख सकते हो तेल सेपरेट हो चुका है, तो हमारी ग्रेवी अच्छे से रेडी हो चुकी है। तो मैं इसमें आधी टीस्पून जितनी चीनी डालती देती हूँ। और ये मैंने 50 ग्राम पनीर को इस तरह से कद्दूकस कर लिया था, ग्रेट कर लिया था, इसको भी हम डाल देंगे। इससे पनीर lababdar की सब्जी बहुत ही टेस्टी बनेगी। और एक टेबलस्पून जितनी मैंने घर की बनाई हुई फ्रेश मलाई ली है, घर की ही है। और अगर आपके पास फ्रेश क्रीम हो तो वो भी आप डाल सकते हो। तो सब डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अभी मैं इसमें लास्ट में पनीर के क्यूब्स डाल दूंगी। तो पहले मैंने 50 ग्राम जितना पनीर को कद्दूकस करके डाल दिया है और एक ख़ास इंग्रेडिएंट्स कसूरी मेथी जो मैंने एक टीस्पून जितनी ली है और इसको भी मैंने हाथों से इस तरह से क्रश करके डाल दिया है। लास्ट में मैं इसमें पनीर डाल देती हूँ। तो ये मैंने 200 ग्राम पनीर को इस तरह से ट्रायंगल शेप में कट कर लिया है और ये मैं डाल देती हूँ। आप चाहो तो स्क्वायर शेप में भी डाल, काट के डाल सकते हो, लेकिन मैंने अभी ट्रायंगल शेप में काटा है। और फिर से अब हम ढक के पकने देंगे। दो से तीन मिनट तक ही हमें पकाना है, क्योंकि बाद में पनीर हार्ड हो जाता है अगर हम ज़्यादा पकाते हैं। तो दो से तीन मिनट के बाद आप देख सकते हो कितना बढ़िया कलर आया है और हमारी पनीर lababdar की यम्मी सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। तो अभी मैं इसे गैस बंद करके सर्विंग प्लेट में ले लेती हूँ। आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये सब्ज़ी आप पनीर पराठे के साथ, रोटी के साथ या नान के साथ खा सकते हो।